सभी को नमस्कार। हम लोग पढ़ रहे थे घटना चक्र 2022 की सीरीज़ में इंडियन पॉलिटी, जिसमें हमने कल पढ़ा था सर्वोच्च न्यायालय और संसदीय कार्य समितियाँ। तो सर्वोच्च न्यायालय में पूरा डिटेल नोट्स पढ़ने के बाद लगभग तेरह चौदह प्रश्न हो गए थे और आज हम उसके आगे के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, सर्वोच्च न्यायालय में सेवानिवृत्ति की आयु कितनी होती है? तो सर्वोच्च न्यायालय में जो सेवानिवृत्ति की आयु है वो 65 ईयर है और साथ ही साथ हाई कोर्ट में कितनी है? तो बासठ वर्ष है, बासठ वर्ष। अगला प्रश्न है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति क्या है? तो इसके लिए सही हो जाएगा सही जवाब पैंसठ, और अगर हम बात करेंगे बासठ वर्ष तो ये हो जाएगा आपके हाई कोर्ट के लिए। अगले प्रश्न को देखते हैं, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन का निर्धारण किया जाता है किसके द्वारा? राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त वेतन आयोग द्वारा, विधि आयोग द्वारा, संसद द्वारा या मंत्रिपरिषद द्वारा। तो संसद के द्वारा इनके वेतन भत्तों को निर्धारित किया जाता है और इन्हें वही वेतन भत्ते संचित निधियों से प्राप्त होते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ मतलब सेवनटीन क्वेश्चन नंबर है, भारत के उच्चतम न्यायालय की स्वायत्तता की रक्षा हेतु क्या प्रावधान है? अर्थात भारत के उच्चतम न्यायालय को स्वतंत्र बनाए रखा जाए, इसके लिए क्या-क्या प्रावधान है? उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति करते समय भारत के राष्ट्रपति को भारत के मुख्य न्यायाधीश से विचार विमर्श करना पड़ता है, सही है। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को केवल भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा हटाया जा सकता है। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को केवल भारत के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा हटाया जा सकता है, ये स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि ये तो सदन में प्रस्ताव पारित होता है, अर्थात संसद हटाती है, तो दूसरा स्टेटमेंट गलत है। तीसरा, न्यायाधीशों का वेतन भारत की संचित निधि पर आरोपित होता है, जिस पर विधानमंडल को अपना मत नहीं देना होता है, तो पहला भी सही है, तीसरा भी सही है। फोर्थ स्टेटमेंट देखते हैं, भारत को भारत के उच्चतम न्यायालय के अफसरों और कर्मचारियों की सभी नियुक्तियां सरकार द्वारा भारत के मुख्य न्यायाधीश से विचार विमर्श के पश्चात ही की जाती है। तो देखिए, जो भी उच्चतम न्यायालय के अफसर और कर्मचारी होते हैं उनकी सभी नियुक्ति मुख्य न्यायाधीश के द्वारा ही की जाती है, अर्थात कहीं ना कहीं सरकार अगर करती भी है तो न्यायाधीश से परामर्श करती है। तो इसमें अब हम देखेंगे यहाँ पे कि कौन सा सही है, तो यहाँ पर एक और तीन ही ज़्यादा सही रहेगा, तो केवल एक और तीन सही स्टेटमेंट हो जाएगा, ए वाला स्टेटमेंट बिल्कुल सही। अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। यहाँ देखिए लिखा हुआ है, उच्चतम न्यायालय को देश के संविधान का प्रहरी माना जाता है, यानी संरक्षक माना जाता है, गार्जियन, अतः उसकी स्वायत्तता को बनाए रखने के लिए संविधान में कई उपबंध मौजूद हैं। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति करते समय राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श करना आवश्यक होगा। वहीं न्यायाधीशों को राजनीति के प्रभाव से दूर रखने के लिए उनका वेतन भारत की संचित निधि पर भारित होता है और जितने भी संचित निधि पर भारित वेतन या मतदान हो, मतलब जो भी राशियाँ होती हैं भारित, उस पर मतदान नहीं होता है लोकसभा में या राज्यसभा में, और जिसके लिए संसद में मतदान नहीं किया जाता है।
एटीन नंबर प्रश्न देखें, संसद भारत के उच्चतम न्यायालय की अधिकारिता को विस्तारित नहीं कर सकती क्योंकि उसकी अधिकारिता वही है जो संविधान ने प्रदान की है। उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के अधिकारी तथा सेवक संबद्ध मुख्य न्यायमूर्ति द्वारा नियुक्त किए जाते हैं और न्यायालयों का प्रशासनिक व्यय भारत की संचित निधि पर भारित होता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट गलत हो जाते हैं, दोनों ही स्टेटमेंट गलत हो जाते हैं, क्योंकि संसद समय समय पर आवश्यकता अनुसार इनकी अधिकारिता को विस्तारित तो कर सकती है लेकिन इसमें कर्टेल नहीं कर सकती है। आप यहाँ पढ़ सकते हैं कि संविधान के अनुच्छेद 138 के तहत संसद विधि बनाकर उच्चतम न्यायालय की संघ सूची के संबंध में अतिरिक्त अधिकारिता को विस्तारित कर सकती है। उच्चतम न्यायालय के अधिकारी और सेवक अनुच्छेद 146 के तहत तथा उच्च, उच्च न्यायालय के अधिकारी और सेवक दो सौ उनतीस के तहत संबद्ध मुख्य न्यायमूर्ति द्वारा उसके द्वारा निर्दिष्ट न्यायाधीश या अधिकारी द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। तथापि एक सौ छियालीस पाँच के तहत उच्चतम न्यायालय का प्रशासनिक व्यय भारत की संचित निधि पर भारित होता है। वहीं अनुच्छेद दो सौ उनतीस तीन के तहत उच्च न्यायालय का प्रशासनिक व्यय राज्य की संचित निधि पर भारित होता है। केंद्र की संचित निधि पर केवल और केवल उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों की पेंशन दी जाती है और सारा का सारा उच्च न्यायालय का भार वो राज्य की संचित निधि पर रखा जाता है। नाइनटीन प्रश्न है, सेवानिवृत्त होने के पश्चात सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश वकालत कर सकते हैं, किसी भी न्यायालय में नहीं कर सकते, क्योंकि जो व्यक्ति सबसे हाईएस्ट पद से रिटायर हो रहा है उसके बाद वो उसके नीचे पदों पर नहीं जाता, उसके ऊपर बढ़ेगा। लेकिन हमारे भारत में सर्वोच्च न्यायालय के ऊपर कोई न्यायालय नहीं है, इसलिए वो किसी भी पद पर नहीं जाते हैं। अनुच्छेद 124 के सात के अनुसार सेवानिवृत्त होने के पश्चात सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश किसी भी न्यायालय में वकालत नहीं कर सकते। अनुच्छेद 220 के अनुसार उच्च न्यायालय के न्यायाधीश सेवानिवृत्त होने के बाद उच्चतम न्यायालय में या अन्य उच्च न्यायालयों में जिसमें वो स्थायी न्यायाधीश रहे हों उसमें मतलब वकालत कर सकते हैं। अगला प्रश्न है ट्वेंटी, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो कार्यवाहक न्यायाधीश जो होता है उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। ऐसा कब किया जाता है? जब मुख्य न्यायाधीश अनुपस्थित रहते हैं या कार्य करने के लिए योग्य नहीं होते हैं। अनुच्छेद 126 के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ऐसा तब किया जाता है जब मुख्य न्यायाधीश का पद रिक्त हो अथवा वह अपने कर्तव्यों का निर्वहन करने में असमर्थ हो। 21 प्रश्न, भारत के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत के राष्ट्रपति करते हैं। 22 सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा, किसकी? राज्यसभा द्वारा अनुमोदित होने पर, लोकसभा की सलाह पर, प्रधानमंत्री की सलाह पर या सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श के साथ। तो डी ऑप्शन सही है। अगर ये तीनों ऑप्शन अगर हम इंक्लूड करने लग जाएंगे तो कहीं ना कहीं सर्वोच्च न्यायालय की स्वतंत्रता बाधित हो जाएगी, क्योंकि सरकार का उस पर नियंत्रण हो जाएगा। इसीलिए इन तीनों ही स्टेटमेंट को गलत है और डी स्टेटमेंट सही है।
अगले प्रश्नों को देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर 23 है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने किस वर्ष में न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए कॉलेजियम व्यवस्था को अपनाया था? तो उन्नीस सौ तिरानवे में जो जजेस वाद चल रहे थे, उन्नीस सौ तिरानवे में इसको अपनाया गया था। भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने उच्चतर न्यायाधीशों की नियुक्ति और स्थानांतरण के लिए उन्नीस सौ तिरानवे में कॉलेजियम व्यवस्था को अपनाया। वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में supreme court advocates on record association बनाम यूनियन ऑफ इंडिया मामले में सबसे पहले उच्चतम न्यायालय द्वारा न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए कॉलेजियम की स्थापना का निर्णय दिया गया और इस निर्णय के तहत मुख्य न्यायाधीश के साथ सर्वोच्च न्यायालय के दो अन्य वरिष्ठतम न्यायाधीशों का कॉलेजियम यानी मंडल निर्धारित किया गया जो चुनाव करेगा, जिसे उन्नीस सौ अंठानवे में विस्तारित करके मुख्य न्यायाधीश के साथ सर्वोच्च न्यायालय के चार अन्य वरिष्ठतम न्यायाधीशों को संरक्षित कर दिया गया है। अर्थात आज वो कॉलेजियम की बात जो होती है वन प्लस फोर होती है, यानी एक तो मुख्य न्यायाधीश होते हैं और चार वरिष्ठ न्यायाधीश भी इसमें शामिल होते हैं। लिखा है कि सर्वोच्च न्यायालय के उस मंडल में जो सर्वोच्च न्यायालय में जजों की नियुक्ति की अनुशंसा से संबंधित है, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त कुछ अन्य वरिष्ठ न्यायाधीश भी होते हैं। तो इनकी सदस्य संख्या कितनी होती है? तो मुख्य न्यायाधीश के साथ चार लोग और शामिल होते हैं, तब जाके वो कॉलेजियम व्यवस्था बनती है जो बाकी न्यायाधीशों की नियुक्ति करती है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो गया। 25 प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें उच्चतर न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति में कार्यपालिका, विधायिका, मुख्य न्यायाधीश की भागीदारी की अनुशंसा की गई है? तो द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग, द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग के द्वारा किया गया है इसका। क्वेश्चन नंबर 26 है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश निम्नलिखित में से किस प्रकार के न्यायाधीश या न्यायाधीशों की नियुक्ति की जा सकती है? तदर्थ न्यायाधीश जब कोरम पूरा ना हो, अतिरिक्त न्यायाधीश जब कार्यभार अधिक हो। यहाँ पे लिखा हुआ है कि ए ऑप्शन सही होगा कि पहला स्टेटमेंट तो सही है कि आप तदर्थ को न्याय नियुक्त कर सकते हो, लेकिन दूसरा स्टेटमेंट गलत है, अतिरिक्त न्यायाधीश नहीं कर सकते। यहाँ पढ़ते हैं इसके प्रोविजन को कि संविधान के अनुच्छेद 127 के तहत यदि किसी समय भारत के सर्वोच्च न्यायालय के सत्र को आरोपित करने या चालू रखने के लिए उस न्यायालय के न्यायाधीशों की गणपूर्ति या कोरम प्राप्त न हो या पूरा न हो, तो मुख्य न्यायमूर्ति के द्वारा राष्ट्रपति की पूर्व सहमति से, ध्यान दीजिएगा पूर्व सहमति से संबंधित उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श के बाद उस उच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश को सर्वोच्च न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीश के रूप में नामित किया जा सकता है। तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति संबंधी प्रावधान केवल और केवल सर्वोच्च न्यायालय के संदर्भ में है, अन्य न्यायालयों में नहीं है। दूसरी ओर अपर या अतिरिक्त और कार्यकारी न्यायाधीशों की नियुक्ति संविधान के अनुच्छेद 224 के तहत उच्च न्यायालयों में की जा सकती, सर्वोच्च न्यायालय में नहीं की जा सकती, इसीलिए दूसरा स्टेटमेंट गलत था।
सर्वोच्च न्यायालय में तदर्थ यानी एडहॉक न्यायाधीशों की नियुक्ति होती है कब? जब न्यायाधीश यानी न्यायालय के किसी सत्र के लिए न्यायाधीशों का कोरम पूरा नहीं हो पाता है, तब इस कोरम को पूरा करने के लिए तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है। 28 प्रश्न है, भारतीय संविधान में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति का प्रावधान है, यह केवल और केवल सर्वोच्च न्यायालय में होता है और उच्च न्यायालय में नहीं होता है। भारतीय न्यायपालिका के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से मुख्य न्यायमूर्ति द्वारा उच्चतम न्यायालय के सेवानिवृत्त किसी न्यायाधीश को किसी न्यायाधीश को उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के पद पर बैठने और कार्य करने हेतु बुलाया जा सकता है। भारत में किसी भी उच्च न्यायालय को अपने निर्णय और के पुनरावलोकन की शक्ति प्राप्त है, जैसा कि उच्चतम न्यायालय के पास है। तो जी बिल्कुल दूसरा स्टेटमेंट सही है और पहला भी सही है, दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर सही हो जाएंगे। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी, उच्चतम न्यायालय में संविधान के निर्वाचन से संबंधित मामले की सुनवाई करने के लिए न्यायाधीशों की संख्या में कितनी कम से कम होनी चाहिए? जब भी संविधान की व्याख्या करने की बात आती है तो संवैधानिक पीठ कहलाती है, जिसमें न्यूनतम पाँच सदस्य होने ही चाहिए और उस पाँच सदस्यों में मुख्य न्यायाधीश भी शामिल होना चाहिए, जिसको हम लोग कहते हैं C J I, chief justice of India, इसको भी शामिल होना अनिवार्य है। संविधान के अनुच्छेद 145 के तहत यह प्रावधान किया गया है कि जिस मामले में इस संविधान के निर्वचन के बारे में विधि का कोई सारवान प्रश्न अंतर्वलित है, उन उसका विनिश्चय करने के लिए संविधान के अनुच्छेद 143 राष्ट्रपति द्वारा न्यायालय के परामर्श से के अधीन निर्देश के लिए सुनवाई करने हेतु बैठने वाले न्यायाधीशों की संख्या न्यूनतम पाँच होगी। कितनी होगी? पाँच होगी। इस प्रकार उच्चतम न्यायालय में संविधान के निर्वचन से संबंधित मामले की सुनवाई करने के लिए न्यायाधीशों की संख्या कम से कम पाँच होनी जरूरी है और इसे कोई कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच या संवैधानिक पीठ के रूप में जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, संविधान के निर्वचन के बारे में विधि के सारवान प्रश्न से संबंधित किसी भी विवाद पर विचार करने के लिए उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो पाँच होनी चाहिए, जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया यानी भारत के मुख्य न्यायाधीश का शामिल होना अनिवार्य है। अगला प्रश्न है बत्तीस नंबर पे, केंद्र और राज्यों के बीच होने वाले विवादों का निर्णय करने की भारत के उच्चतम न्यायालय की जो शक्ति है वो किसके अंतर्गत आती है? तो मूल अधिकारिता के अंतर्गत आती है, अर्थात प्रारंभिक अधिकारिता के अंतर्गत आती है। यहाँ आप देखेंगे कि केंद्र और राज्यों के बीच होने वाले विवादों का निर्णय करने के भारत के उच्चतम न्यायालय की शक्ति मूल या आरंभिक अधिकारिता अर्थात ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन के अंतर्गत आती है। और आर्टिकल 131 के अंतर्गत कहा गया है कि भारत सरकार और एक या अधिक राज्यों के बीच का अगर विवाद है, एक ओर भारत सरकार और किसी राज्य या राज्यों तथा दूसरी ओर एक या एक से अधिक राज्यों के बीच का विवाद है अगर, तीसरा, दो या दो से अधिक राज्यों के बीच किसी विवाद में यदि उस विवाद में विधि तथा तथ्य कोई ऐसा प्रश्न अंतर्निहित है जिस पर किसी विधिक अधिकार का अस्तित्व या विस्तार निर्भर है, तो वहाँ तक अन्य न्यायालयों का अपवर्जन करके उच्चतम न्यायालय को मूल अधिकारिता प्राप्त हो जाती है। तो कुल मिला के मूल अधिकारिता 131 के अंतर्गत राज्य और केंद्र के बीच विवाद की स्थिति को निपटाने के लिए होती है। अगला प्रश्न है, उच्चतम न्यायालय की आरंभिक अधिकारिता में क्या-क्या आता है? भारत सरकार तथा एक या अधिक राज्यों के बीच विवाद, संसद के किसी भी सदन या राज्य विधानमंडल में हुए चुनाव पर विवाद, भारत सरकार तथा किसी संघ राज्य क्षेत्र के बीच का विवाद, दो या दो से अधिक राज्यों का विवाद। तो देखिए पहला और चौथा स्टेटमेंट ही इसका सही होगा और सी स्टेटमेंट सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपका यहाँ पर देखना है कि संसद के किसी भी चुनाव का जो विवाद होता है उस पर देखता तो है सर्वोच्च न्यायालय, लेकिन वो मूल अधिकारिता में नहीं आता है। प्लस भारत सरकार और किसी संघ राज्य क्षेत्र के बीच अगर विवाद हो रहा है तो यह भी मूल अधिकारिता के अंतर्गत नहीं आता है, क्योंकि ये एकात्मक लक्षण होता है और केंद्र सरकार ही संघ राज्य प्रशासन को चलाती है। तो इनके विवादों को अगर सुप्रीम कोर्ट देखती भी है तो मूल अधिकारिता में नहीं देखती है, किसी और अधिकारिता में, अपीली अधिकारिता में देख सकती है। तो कहने का मतलब हो गया जो मूल अधिकारिता होती है मुख्य रूप से वो संघवाद के ढांचे को बचाए रखने के लिए होती है, जहां केंद्र और राज्यों के बीच विवाद होता है। लेकिन केंद्र और भारत किसी संघ राज्य क्षेत्र की अगर हम बात करेंगे तो दोनों एकात्मक शक्ति को प्रतिनिधित्व करती हैं, न कि संघवाद को। इसलिए यहाँ पे तीसरा स्टेटमेंट गलत है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है थर्टी फोर, भारत के सर्वोच्च न्यायालय की शक्तियों के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इसके पास जनता के मूल अधिकारों की रक्षा के लिए आदेश जारी करने की अनन्य शक्ति है। आगे देखिए, वह अंतरशासकीय विवादों के मूल में मूल एवं अनन्य क्षेत्राधिकार रखता है। यह भारत के राष्ट्रपति द्वारा कानून के प्रश्न या किसी तथ्य को निर्दिष्ट किए जाने पर सलाहकार अधिकारिता रखता है। इसके पास अपने ही निर्णय या आदेश के पुनर्विचार करने की शक्ति है। तो इसमें बी, सी, डी तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं, लेकिन ए गलत है। आप कहेंगे सर मूल अधिकार की तो रक्षा सुप्रीम कोर्ट करता है, तो मेरे दोस्तों ये आर्टिकल 32 के अंतर्गत करता है, जबकि प्रश्न पूछा जा रहा है ऑप्शन में कि इसके पास जनता के मूल अधिकारों की रक्षा के लिए आदेश जारी करने या रिट जारी करने की अनन्य शक्ति, अनन्य का मतलब होता है कि केवल और केवल इसी के पास है, जबकि ऐसा नहीं है। आर्टिकल 226 का प्रयोग करके हाई कोर्ट के पास भी ये शक्तियाँ हैं, तो ये अनन्य शक्ति का पार्ट नहीं हुआ जो केवल सुप्रीम कोर्ट के पास हो, ये तो हाई कोर्ट के पास भी है, इसलिए पहला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? सर्वोच्च न्यायालय का गठन 1950 को हुआ, बिल्कुल छब-, अट्ठाईस, अ, छब्बीस जनवरी 1950 को गठन हुआ और 28 जनवरी 1950 को इसका उद्घाटन किया गया। सर्वोच्च न्यायालय देश की उच्चतम अदालत है जिसमें अपील की जा सकती है, बिल्कुल की जा सकती है। सर्वोच्च न्यायालय कोर्ट मार्शल को छोड़कर अन्य किसी भी उच्च न्यायालय या अदालतों की सुनवाई कर सकता है, बिल्कुल गलत, क्योंकि वो कोर्ट मार्शल की भी सुनवाई कर सकता है। सर्वोच्च न्यायालय कोर्ट मार्शल के साथ अन्य किसी भी उच्च न्यायालय के अदालतों की सुनवाई कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है, तो सी ऑप्शन सही हो गया क्योंकि यह स्टेटमेंट गलत है।
भारत का सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेखी न्यायालय है, इसका मतलब क्या है, इसका तात्पर्य क्या है? इसे अपने सभी निर्णयों का अभिलेख रखना होता है, इसके निर-, सभी निर्णयों का साक्ष्यात्मक मूल्य होता है और इस पर किसी भी न्यायालय में प्रश्न चिन्ह नहीं लगाया जा सकता है। तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है थर्टी सेवन, भा-, भारत के नीचे दिए गए न्यायालयों में से किन्हें अभिलेख न्यायालय माना जाता है? केवल उच्च न्यायालय को, केवल उच्चतम न्यायालय को या उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय को? तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा कि उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय को अभिलेखी न्यायालय माना जाता है, जबकि जनपद न्यायालय को नहीं माना जाता है। थर्टी एट है, उच्चतम न्यायालय मामलों की सुनवाई नई दिल्ली में करता है, परंतु किसी अन्य स्थान पर भी सुनवाई कर सकता है राष्ट्रपति के अनुमोदन से। यदि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश मेजॉरिटी से तय करें, संसद के अनुमोदन से और राज्य विधानसभा के अनुरोध पर। तो सही जवाब हो जाएगा राष्ट्रपति के अनुमोदन से ही वो किसी और जगह पर भी इसकी सुनवाई कर सकते हैं, जैसे कलकत्ता में या चेन्नई में, मद्रास में या कहीं भी कर सकते हैं नई दिल्ली के सिवाय। अनुच्छेद 130 में यह पावर दी गई है कि उच्चतम न्यायालय दिल्ली में अथवा ऐसे अन्य स्थान या स्थानों में अधिविष्ट होगा जिन्हें भारत का मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति के अनुमोदन से समय-समय पर नियत करेगा। अगला प्रश्न 39, निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत प्रतिपादित किया? तो केशवानंद भारती, जिसका सिद्धांत आया था 24 अप्रैल 1973 को यह निर्णय आया था। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, ध्यान दें कि ये जो मामला था वो केरल राज्य के साथ था। उच्चतम न्यायालय के 13 सदस्यीय संविधान पीठ ने संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत प्रतिपादन किया। यद्यपि इस निर्णय में संविधान संशोधन की संसद की शक्ति को स्वीकार किया गया, परंतु यह भी कहा गया कि 368 के तहत आप मूल ढांचे या मूल संरचना में परिवर्तन नहीं कर सकते, उसका संशोधन नहीं कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 40 है, किस वाद में भारतीय संविधान के मूलभूत ढांचे की अवधारणा प्रतिपादित की गई? तो यहाँ पर आप देखेंगे इंदिरा साहनी वाद भी गलत है, शंकरी प्रसाद का वाद भी गलत है, क्योंकि इसका सही जवाब हो जाएगा केशवानंद भारती केस। कौन सा केस होगा? केशवानंद भारती केस होगा। और यहाँ पे डी ऑप्शन दिया उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि तीसरा बचता रुदल और यह भी गलत है। क्वेश्चन नंबर 41 है, भारतीय संविधान के अनुच्छेदों में से कौन सर्वोच्च न्यायालय द्वारा संविधान का अनुल्लंघनीय मौलिक ढांचा घोषित किया गया है? तो आप देख सकते हैं कि आर्टिकल 32, आर्टिकल 226 और आर्टिकल 227, 245। तो यहाँ पे लिखा है कि अनुल्लंघनीय मौलिक ढांचा, तो आर्टिकल 32 भी है, आर्टिकल 226 और 227 भी है, क्योंकि ये हाई कोर्ट की शक्तियों से संबंधित है, तो इसमें संशोधन नहीं किया जा सकता इस तरीके से कि इनकी शक्तियों को कम किया जाए। बढ़ा तो सकते हो लेकिन कम नहीं कर सकते। और 245 की बात करेंगे तो ये भाग 11 में विधायी संबंधों में आता है, अर्थात केंद्र की शक्तियों से संबंधित है और इसको मौलिक ढांचा नहीं कहा जाता है। तो जब चार स्टेटमेंट आप काटेंगे तीनों जगह से तो आपका वैसे भी आंसर आ जाएगा 1 2 3।
अगले प्रश्न को देखते हैं, भारत में संविधान की मूल संरचना के सिद्धांत का स्रोत क्या है? तो न्यायिक व्याख्या है, अर्थात न्यायपालिका के द्वारा समय-समय पर विभिन्न केसों या विवादों में इसका निर्णय किया जाएगा। उच्चतम न्यायालय द्वारा आज तक दूसरी सबसे बड़ी खंडपीठ किस केस में बनी थी? तो गोलकनाथ के केस में बनी थी। गोलकनाथ के केस में भी सबसे ज़्यादा जो है कि बनी थी 11 लोगों की पीठ, क्योंकि केशवानंद भारती केस में 13 न्यायाधीशों की पीठ थी संवैधानिक पीठ, और जबकि गोलकनाथ में 11 लोगों की बनती है। अगले प्रश्न को देखिए, निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने यह धारणा व्यक्ति मूल अधिकार व्यक्ति को जैसा उसे सबसे अच्छा लगे उस तरह अपनी ज़िंदगी की रूपरेखा तैयार करने के लिए सक्षम बनाते हैं? तो गोलकनाथ बनाम स्टेट ऑफ पंजाब 1967 में यह केस आया था। अब यहाँ पर कुछ वाद और उस वाद में उच्चतम न्यायालय की व्यवस्था के त्रुटिपूर्ण युग्म को पहचानना है कि कौन सा जो है कि युग्म गलत है। जैसे इंदिरा साहनी वाद में क्रीमी लेयर की अवधारणा आई थी तो ये सही है। विशाखा केस में अपने कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न से कामकाजी महिलाओं का संरक्षण, यह भी सही है। मेनका गांधी वाद में आर्टिकल 14, 19, 21 परस्पर अपवर्जी नहीं है, यह भी सही है। लेकिन बेला बनर्जी वाद में विदेश यात्रा का अधिकार है, दैहिक स्वतंत्रता का भाग है, ये गलत है, क्योंकि यह जो निर्णय था आर्टिकल 21 यह भी मेनका गांधी वाद में ही 1978 में आता है। तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा क्योंकि यही स्टेटमेंट गलत है। तो देखते हैं बेला बनर्जी वाद किससे संबंधित है। यहाँ लिखा है बेला बनर्जी वाद बनाम पश्चिम बंगाल भूमि विकास नियोजन अधिनियम 1948 से संबंधित है और विदेश यात्रा का अधिकार दैहिक स्वतंत्रता के भाग के रूप में उच्चतम न्यायालय द्वारा मेनका गांधी वाद में ही माना गया था। क्वेश्चन नंबर 46 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और इनमें से कौन सा एक सही है ये बताइए। सर्वोच्च न्यायालय केवल मूल क्षेत्राधिकार रखता है, केवल वर्ड हटा दीजिए। यह केवल मूल और अपीली क्षेत्राधिकार रखता है, यह भी हटाइए। यह केवल परामर्श संबंधी और अपीली क्षेत्राधिकार रखता है, यह भी गलत। यह मूल, अपीली, परामर्श संबंधी तीनों ही क्षेत्राधिकार रखता है, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है आपका, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक विवाद में सर्वोच्च न्यायालय के अपीली क्षेत्राधिकार से संबंधित है? तो सर्वोच्च न्यायालय में जो संवैधानिक विवाद से संबंधित है तो अनुच्छेद 143 ए को मिलाकर अनुच्छेद 132 को पढ़ना, तो ये इसका सही जवाब हो जाएगा सी। अगले प्रश्न को देखते हैं, संविधान की व्याख्या से संबंधित सभी विवाद सर्वोच्च न्यायालय के पास लाए जा सकते हैं। इसके अंतर्गत क्या होता है कि अपीली क्षेत्राधिकार के अंतर्गत जो है कि बी ऑप्शन सही हो जाएगा।
आप यहाँ देख सकते हैं कि उच्चतम न्यायालय भारत के राज्य क्षेत्र में सभी न्यायालयों से अपील का सर्वोच्च न्यायालय होता है। उच्चतम न्यायालय की अपीली अधिकारिता निम्न शीर्षों में विभाजित होती है। पहला, संविधान के निर्वाचन के मामले 132, दूसरा, सिविल मामले जिसमें संवैधानिक प्रश्न चाहे हो या नहीं, तीसरा, आपराधिक मामले जिसमें संवैधानिक प्रश्न चाहे हो या नहीं। तो देखिए सिविल भी ले लिया, आपराधिक भी ले लिया, और चौथा विशेष इजाज़त से अपील। तो ये चारों पांचों प्रकार की अधिकारिता स्वीकार करते हैं। भारत में सुधारात्मक याचिका उच्चतम न्यायालय में निम्न अनुच्छेदों के अंतर्गत दाखिल की जा सकती है। रिमेडियल जो होती है वो 142 के अंतर्गत सुधारात्मक डाल सकते हैं, और 143 के अंतर्गत क्या होता है, राष्ट्रपति के द्वारा संवैधानिक सलाहकारिता का प्रयोग किया जाता है, तो ये इसकी संवैधानिक सलाहकारिता हो जाती है। क्वेश्चन नंबर 50 है, संविधान का कौन सा अनुच्छेद उच्चतम न्यायालय को उसके द्वारा दिए गए निर्णय अथवा आदेश के पुनर्वलोकन हेतु अधिकृत करता है? तो आर्टिकल 137, अर्थात जो उच्चतम न्यायालय है, सर्वोच्च न्यायालय, वो अपने निर्णय को पलट भी सकती है, उस पर पुनरावलोकन भी कर सकती है, उस पर पुनर्विचार भी कर सकती है। यह आर्टिकल 137 में लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 51 है, उच्चतम न्यायालय द्वारा सुनाए गए निर्णय या दिए गए आदेश के पुनरावलोकन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? भारत के राष्ट्रपति को ऐसे निर्णय या आदेश के पुनरावलोकन का अधिकार प्राप्त है। उच्चतम न्यायालय को अपने द्वारा सुनाए गए निर्णय या दिए गए आदेश का पुनरावलोकन करने की शक्ति प्राप्त है। मंत्रिमंडल को भारत के राष्ट्रपति की अनुमति से उच्चतम न्यायालय के निर्णय या आदेश के पुनरावलोकन का अधिकार है। उच्चतम न्यायालय को अपने निर्णय या आदेश के पुनरावलोकन का अधिकार नहीं है। तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा कि अभी हमने पढ़ा आर्टिकल 137, कौन सा आर्टिकल पढ़ा हमने? 137 में स्पष्ट लिखा है कि वो अपने आदेश या पुनरावलोकन को जो है कि बदल सकती है, अर्थात अपने निर्णय को बदल सकती है। तो बी स्टेटमेंट सही हो जाएगा। 52 प्रश्न है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के संबंध में निम्न में से क्या सही है? सर्वोच्च न्यायालय द्वारा को अपने निर्णय को परिवर्तित करने का अधिकार है, बिल्कुल। सर्वोच्च न्यायालय को अपने निर्णय को परिवर्तित करने का अधिकार नहीं है, गलत। केवल भारत के मुख्य न्यायाधीश को निर्णय परिवर्तित करने का अधिकार है, यह भी गलत। केवल विधि मंत्रालय को निर्णय परिवर्तित करने का अधिकार है, यह भी गलत। तो केवल ए स्टेटमेंट सही हो जाएगा और यह आर्टिकल 137 का प्रयोग करके अपने निर्णय या अपने आदेशों को पलट सकते हैं, उस पर पुनर्विचार कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं 53, भारत के संविधान के संदर्भ में सामान्य विधियों में अंतर्विष्ट प्रतिषेध अथवा निर्बंधन अथवा उपबंध अनुच्छेद 142 के अधीन संवैधानिक शक्तियों पर प्रतिषेध और निर्बंधन की तरह कार्य नहीं कर सकते। कौन सा एक इसका अर्थ हो सकता है? तो आप इसको देखेंगे कि हम डायरेक्ट इसके आंसर को देखते हैं। भारत का उच्चतम न्यायालय अपनी शक्तियों के प्रयोग में संसद द्वारा निर्मित विधियों से बाध्य नहीं होगा, तो बी ऑप्शन बिल्कुल सही है।
क्वेश्चन नंबर 54 है, भारत में न्यायिक पुनरीक्षण, न्यायिक पुनरीक्षण यानी कि जुडिशियल रिव्यू का अर्थ क्या है? विधियों और कार्यपालिक आदेशों की संवैधानिकता के विषय में प्रख्यापन करने का न्यायपालिका को अधिकार है। विधानमंडलों द्वारा निर्मित विधियों के प्रज्ञान को प्रश्नगत करने का न्यायपालिका का अधिकार है। न्यायपालिका का सभी विधायी अधिनियमों के राष्ट्रपति द्वारा उन पर सहमति प्रदान किए जाने से पूर्व पुनरीक्षण का अधिकार है। न्यायपालिका का समान या भिन्न वादों में पूर्व में दिए गए स्वयं के निर्णयों के पुनरीक्षण का अधिकार है। तो ए स्टेटमेंट बिल्कुल ही सही हो जाएगा, ए स्टेटमेंट बिल्कुल सही हो जाएगा। भारत में सर्वोच्च न्यायालय को न्यायिक पुनरीक्षण की शक्ति प्राप्त है। केंद्र और राज्य दोनों स्तर पर विधियों और कार्यपालिका आदेशों की संवैधानिकता की जांच की जा सकती है। यहाँ ध्यान देना है कि केंद्र के साथ साथ राज्यों की भी बात कर रहा है कि राज्य के जो नियम होते हैं उसको हाई कोर्ट तो चेक करती है, ज़रूरत पड़ने पर सुप्रीम कोर्ट भी उसकी संवैधानिकता चेक कर सकती है। सर्वोच्च न्यायालय द्वारा अधिकारितातीत पाए जाने पर इन्हें असंवैधानिक, अवैध या शून्य घोषित किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है 55, न्यायिक पुनरावलोकन का अर्थ है यह है कि सर्वोच्च न्यायालय को सभी प्रकरणों पर अंतिम अधिकार प्राप्त होता है, राष्ट्रपति के विरुद्ध दोषारोपण कर सकता है, उच्च न्यायालय द्वारा निर्णीत प्रकरणों की समालोचना कर सकता है या राज्य के किसी भी कानून को अवैध घोषित कर सकता है। तो क्या कर सकता है वो? अवैध घोषित कर सकता है। तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। 56 क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 56 है, न्यायिक पुनरावलोकन में न्यायालय को निम्नलिखित अधिकार है। यदि कोई कानून या आदेश संविधान के विपरीत हो तो उसे असंवैधानिक घोषित करने का, बिल्कुल सही, तो ए स्टेटमेंट बिल्कुल सही हो जाएगा कि उसे वो असंवैधानिक घोषित कर सकती है। 57 प्रश्न है, भारत का संविधान अपने मूल ढांचे को संघवाद, पंथ निरपेक्षता, मूल अधिकारों तथा लोकतंत्र के रूप में परिभाषित करता है। बिल्कुल सही बात है। भारत का संविधान नागरिकों की स्वतंत्रता तथा उन आदर्शों जिन पर संविधान आधारित है की सुरक्षा हेतु न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था करता है। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है दोनों स्टेटमेंट में कि फिर से आप पढ़िए, लिखा है भारत का संविधान अपने मूल ढांचे को संघवाद, पंथ निरपेक्षता, मूल अधिकारों तथा लोकतंत्र के रूप में परिभाषित करता है। तो आप देखेंगे कि संघवाद, पंथ निरपेक्षता, मूल अधिकार, लोकतंत्र, ये हैं तो जरूर मूल ढांचे, लेकिन इसको भारत का संविधान नहीं बल्कि भारत का सर्वोच्च न्यायालय व्याख्यायित करता है। पहला स्टेटमेंट। दूसरा कह रहा भारत का ना, संविधान नागरिकों की स्वतंत्रता तथा उन आदर्शों जिन पर संविधान आधारित आधारित है कि सुरक्षा हेतु न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था करता है। तो यह व्यवस्था सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा की जाती है, न कि भारत के संविधान के द्वारा। तो इस आधार पर आप देखेंगे कि आपका दूसरा स्टेटमेंट जो है कि यहाँ पे एक मिनट रुकिएगा। यहाँ कहा जा रहा है कि भारत का संविधान नागरिकों की स्वतंत्रता तथा उन आदर्शों जिन पर संविधान आधारित है की सुरक्षा हेतु न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था करता है। तो बी स्टेटमेंट सही हो जाएगा, केवल सेकंड स्टेटमेंट सही है, पहला गलत है। और ये I S pre 2020 में पूछा गया है। प्रश्न बहुत अच्छा था। आइए हम इसको देखते हैं कि भारत के संविधान में कहीं भी मूल ढांचे को परिभाषित नहीं किया गया है। मूल ढांचे शब्द का उल्लेख केशवानंद भारती 1973 के केस में आया। भारत का संविधान नागरिकों की स्वतंत्रता और उन आदर्शों जिन पर संविधान आधारित है इसकी सुरक्षा हेतु न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था करता है। कैसे करता है? संविधान के अनुच्छेद 13 के अंतर्गत न्यायालयों को न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्रदान करता है और यह शक्ति अनुच्छेद 32 के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय और 226 के अंतर्गत हाईकोर्ट को भी दी जाती है। अर्थात न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति यहाँ पर प्राप्त होती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं 58, भारत में न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? तो न्यायिक पुनरावलोकन का प्रयोग सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों के द्वारा ही किया जाता है। बी स्टेटमेंट सही हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखें, भारत के संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। किसी भी केंद्रीय विधि को संवैधानिक रूप से अवैध घोषित करने की किसी भी उच्च न्यायालय की अधिकारिता नहीं होगी। अब ध्यान देने वाली बात है कि केंद्रीय विधि की बात कर रहा है। भारत के संविधान के किसी भी संशोधन पर भारत के उच्चतम न्यायालय द्वारा प्रश्न नहीं उठाया जा सकता, तो ये भी गलत है। अगर उस संशोधन के द्वारा मूल अधिकारिता या आप कहेंगे कि अगर मूल ढांचे का उल्लंघन किया जा रहा है या संघवाद के ढांचे का उल्लंघन हो रहा है तो उस पर प्रश्न उठाया जा सकता है। तो इसीलिए यहाँ पे डी ऑप्शन हो जाएगा, ना तो पहला सही है ना ही दूसरा। पहला क्यों गलत हो गया? क्योंकि केंद्रीय विधि पर राज्य का उच्च न्यायालय जो है कि कभी भी प्रश्न नहीं उठा सकता, मतलब उठा सकता है, यानी उस पर प्रश्न पूछ सकता है। अगला प्रश्न हो जाएगा 60, न्यायिक पुनरावलोकन प्रचलित है कहाँ पर? भारत और यूएसए दोनों में, क्योंकि ये यूएसए का ही प्रोविजन था जहाँ से भारत ने ग्रहण किया इसे जो है कि आप देखेंगे भारत के संविधान के अनुच्छेद 13 के द्वारा न्यायिक पुनरावलोकन का प्रावधान किया गया है। संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से यह प्रेरित है, जबकि यूनाइटेड किंगडम अर्थात ब्रिटेन के संसद सर्वोच्च है, उसके द्वारा बनाए गए कानूनों को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। क्वेश्चन नंबर 61 है, भारत में न्यायिक पुनरीक्षण का क्षेत्र सीमित है। ध्यान दीजिएगा, भारतीय संविधान में कुछ उधार की वस्तुएँ, दोनों ही बातें सही हैं कि न्यायिक पुनर्वलोकन की शक्तियाँ भी सीमित हैं, असीमित हो जाएगी तो सर्वोच्च न्यायालय निरंकुश हो जाएगा। दूसरा, उधार की वस्तुएँ शामिल है, बहुत सारी चीज़ों के प्रावधानों को हमने अलग-अलग देशों से लिया है। तो यहाँ पर दोनों स्टेटमेंट तो सही हैं, लेकिन एक दूसरे की व्याख्या नहीं कर रहे हैं, इसलिए बी वाला स्टेटमेंट सही हो जाएगा कि ए और आर सही तो हैं लेकिन दोनों एक दूसरे का स्पष्टीकरण नहीं कर रहे हैं, तो बी स्टेटमेंट सही हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 62 है, भारतीय संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन का आधार क्या होता है? वैधिक प्रक्रिया, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, विधि का शासन, दृष्टांत और अभिसमय। तो बी स्टेटमेंट सही है, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया यही इसका आधार होता है। क्वेश्चन नंबर 63 है, कोई भी संविधान संशोधन कानून भारतीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा असंवैधानिक घोषित किया जा सकता है यदि वह वर्तमान द्विस्तरीय संघीय व्यवस्था के स्थान पर तीन स्तरीय व्यवस्था स्थापित करता है, विधि के समक्ष समानता के अधिकार को भाग तीन से हटाकर संविधान में अन्यत्र कहीं रखता है, कार्यकारिणी की संसदीय व्यवस्था के स्थान पर अध्यक्षात्मक व्यवस्था रखता है, या सर्वोच्च न्यायालय के भार को कम करने हेतु एक संघीय अपीली न्यायालय जो है कि स्थापित करता है। तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा कि विधि के समक्ष समानता के अधिकार को भाग तीन से हटाकर संविधान में अन्यत्र कहीं रखता है, अर्थात मूल अधिकार की समाप्ति करने की बात कर रहा होता है विधि के शासन के अंतर्गत आर्टिकल 14 का प्रयोग करके। तो ये स्टेटमेंट सही है कि यहाँ पर विधि के समक्ष समानता के अधिकार को लेके वो असंवैधानिक घोषित कर सकता है सुप्रीम कोर्ट। तो दोस्तों आज तो हम लोग यहीं तक रखेंगे 63 क्वेश्चन तक। अभी इसमें लगभग 50-60 क्वेश्चन और हैं जो नेक्स्ट वीडियो में कवर किए जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. Video अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा। कोई अगर डाउट है आपके प्रश्न में, आपके दिमाग में, तो आप उसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम लोग उसका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। और चैनल को शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।